Hello everyone, Rudra's cake and recipe में आप सबका स्वागत है। तो आज हम यहाँ पे 1 kg का cake देखने वाले हैं और इसका डेकोरेशन एकदम अलग रहेगा। आप मतलब यूट्यूब पे देख लो, ऐसे वाली डिज़ाइंस आपको नहीं मिलेगी। और आने वाले कुछ वीडियो में आपके साथ बहुत सारे ऐसे तीन चार तो भी जो square cake design है वो आपके साथ शेयर करूँगी। तो यहाँ पे ये जो टीन है वो है मेरा एट बाय एट का। तो उस पर मैंने यहाँ पे cake को कट कर, ये cake को बेक किया है। जो हमारा बेस है वो मैंने डाला था एट बाय एट के टीन में। फिर उसके बाद अभी बहुत सारे बिगनर्स को प्रॉब्लम्स आती हैं कि square कट कट करने में उनसे मतलब टुकड़े हो जाते हैं या कई बार क्या होता है कि मतलब अलग मतलब जो लेवल्स हम बनाते हैं थ्री इसमें तो वो मतलब एकदम स्मूथली नहीं कट हो पाती है क्योंकि वो थोड़ा सा square शेप में रहता है और थोड़ा सा दिक्कत आती है उसमें। तो उस टाइम पे आपको क्या करने का, जो नाइफ़ है उसके हेल्प से यहाँ पे तीन कट्स, दो कट्स यहाँ पे करो, चारों जो cake के चारों साइड से वहाँ से थोड़ा सा कट्स करो और उसमें फिर धागा डालने का और अपोजिट डायरेक्शन में क्या करने का, उससे खींचने का। तो उससे आपका cake जो रहेगा वो बहुत ही स्मूथली और बहुत ही अच्छे से यहाँ पे कट्स होगा, कट होगा, मतलब cake नहीं बेस, सॉरी। तो इस तरीके से आप अपने बेस को यहाँ पे कट कर सकते हो। देन यहाँ पे मैं अभी आपको बताने वाली हूँ कि ये रहेगा हमारा white forest cake. तो बहुत सारे बिगनर्स को ये भी डाउट्स रहता है कि black forest and white forest में क्या डिफरेंस है, मतलब कैसे बनाने का। तो वाइट फॉरेस्ट रहता है आपका वाइट चॉकलेट में और ब्लैक फॉरेस्ट हम उसमें जो हमारा बेस रहता है वो हम चॉकलेट वाला स्पॉन्ज यूज़ करते हैं। देन उसमें हम डार्क कंपाउंड भी यूज़ करते हैं ना, जो चोको चिप्स है वो भी यूज़ करते हैं डार्क वाली ब्लैक। तो ये रहता है आपका ब्लैक फॉरेस्ट में। अभी ये जो है मैंने आपको बताया वाइट ब्लैक फॉरेस्ट है। तो वाइट ब्लैक फॉरेस्ट के लिए जो अपना सिंपल वाला वेनिला वाला जो स्पॉन्ज आता है वो लेने का। तो यहाँ पे मैंने 1 kg के लिए यहाँ पे 2 कप यहाँ पे स्पॉन्ज लिया, ये प्रीमिक्स लिया था। देन उसमें अभी क्या करने का, अभी वो जो रहता है वो वेनिला रहता है फ्लेवर उसका। तो अभी हमें क्या चाहिए रहता है, वाइट फॉरेस्ट करना है। तो उसमें थोड़ा सा चॉकलेट वाला एसेंस डालो और cake को बेक कर लो, तो ये हो जाएगा आपका वाइट फॉरेस्ट वाला स्पॉन्ज रेडी। देन जब आप cake की आइसिंग करते हो, जैसे ब्लैक फॉरेस्ट में आप यहाँ पे आ, ये करते हो, डार्क चॉ डार्क चॉकलेट रहता है उसका यूज़ करते हो, यहाँ पे आपको करना है यूज़ वाइट चॉकलेट का। तो वैसे ही मैंने यहाँ पे वाइट चॉकलेट का ये किया था। तो यहाँ पे देखो जो आपको पिंक वाली जो ये दिख रहा है ना, मैं ड्रिपिंग डाल रही हूँ। तो मैंने यहाँ पे वाइट चॉकलेट में जो पिंक कलर है वो मिलाया था और उससे ये वाली ड्रिपिंग बनाई थी। अब मैंने पाइपिंग बैग में यहाँ पे जो ये है हमारा ऑरेंज वाला कलर वो डाला है। और ये जो स्टार वाला नोज़ल है उसकी हेल्प से यहाँ पे मैं कुछ फ्लावर्स निकाल रही हूँ। तो ये रहेगा मतलब मतलब कुछ जगह छोड़ छोड़ के, क्योंकि मुझे बीच में कुछ फ्लावर्स बनाने थे। तो यहाँ पे मैंने लिया है जो सनफ्लावर वाला नोज़ल और उसकी हेल्प से आप देख सकते हो मैं कैसे एकदम छोटे छोटे ऐसे फ्लावर बना रही हूँ। तो ऐसे फ्लावर बनाने में ज़्यादा दिक्कत भी नहीं आती है, किसी को सनफ्लावर नहीं बनाने आता है तो ऐसे फ्लावर को प्रेफर कर सकता है। और जो ये है हमारी सीज़र सीज़र की हेल्प से यहाँ पे मैंने वहाँ पे प्लेस किया है। तो ऐसे में अभी हर एक जो हमारा ये है ऑरेंज वाला फ्लावर, उसके एक साइड में वहाँ पे मैं वाइट वाला एक ऐसे फ्लावर्स यहाँ पे रख दूँगी। तो मतलब मैंने आपको बोला है, मैंने मतलब जो square cake के मैं बहुत सारे डिज़ाइन आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। मेरे पास बहुत सारे इसके ऑर्डर्स आने वाले थे, तो मैंने सोचा चलो वन बाय वन आपके साथ वो वाली डिज़ाइंस, फ्लेवर, केक कैसे बनाना है, ये सब चीज़ें मैं आपके साथ शेयर करूँगी। तो अगर आपको ये पसंद आ रहा है, आपको लग रहा है कि हाँ मुझे कुछ इससे सीखने मिला है या कुछ नई वाली डिज़ाइन मिली है, तो आप please like, share and subscribe और अपने जितना हो सके उतना आपके फ्रेंड्स के साथ शेयर करो, उससे भी उन्हें केक बनाने में हेल्प हो जाएगी। तो यहाँ पे आप देख सकते हो पूरे केक पे मैंने जो छोटे छोटे फ्लावर्स है वो प्लेस किए हैं। अभी मैंने जो हमारा रोजेस वाला नोज़ल रहता है आर एलेवन, उसमें मैं यहाँ पे मैंने येलो कलर की थोड़ा सा पिंक वाला शेड रखा है, येलो का डार्क नहीं किया है, क्रीम यहाँ पे ली है। एंड then मैं जो हमारा ये रहता है केक फ्लावर बनाने का नेल, उस पर मैंने बेस बनाया और सिंपल तरीके से आप देख सकते हो कैसे मैंने पत्तियाँ बना के यहाँ पे फ्लावर्स रेडी कर रही हूँ। तो आप इस तरीके से बहुत सारे अलग-अलग फ्लावर्स रेडी कर सकते हो, मतलब इससे केक का एकदम लुक अलग ही हो जाता है। मतलब अलग-अलग फ्लावर्स आप देख सकते हो। और मोस्ट ऑफ द पीपल को जो भी होम मेकर्स हैं उन्हें प्रॉब्लम्स ये होती है कि square में डिज़ाइन क्या बनाएं। ये पर्सनली बोलूँ तो ये वाली प्रॉब्लम मुझे भी थी कि क्या डिज़ाइन बनाऊँ, कैसे बनाऊँ, तो इसीलिए मैंने ऐसे अलग-अलग कुछ नया ट्राई कर रही हूँ। अगर आपको पसंद आ रहा है तो प्लीज़ मुझे कमेंट्स में वैसे बताओ, या कुछ इसमें और चेंजेस चाहिए थे वो भी आप मुझे बता सकते हो। तब मैंने सेम वो मेरे पास थोड़े सा येलो वाली क्रीम थी तो वो बची थी, तो मैंने वाइट वाले फ्लावर पे एक एक डॉट दिया है उससे। देन यहाँ पे मैंने जो स्टार वाला 46 नंबर का नोज़ल है उसमें यहाँ पे ब्लू कलर डाली है और ब्लू कलर से यहाँ पे मैं स्टार देख बना रही हूँ।
इससे और ही मतलब थोड़ा सा लुक चेंज हो रहा है हमारे केक का। तो मतलब आप इस तरीके से केक का डेकोरेशन कर सकते हो। और यहाँ पे जो कस्टमर थे उनकी डिमांड थी कि उन्हें चोको चिप्स बहुत ज़्यादा चाहिए। तो मतलब उनके बच्चों को पसंद आता है। तो इसीलिए यहाँ पे मैंने अंदर भी चोको चिप्स का यूज़ किया है और ऊपर भी थोड़ा सा यूज़ करूँगी, आगे आप देख सकते हो। तो यहाँ पे मैंने पूरा यहाँ पे ये कर दिया है। अभी मैं यहाँ पे मैंने पाइपिंग बैग को वी शेप में कट कर दिया है और उसकी हेल्प से यहाँ पे मैं यहाँ पे पत्तियाँ निकाल रही हूँ, लीफ। आपके पास लीफ नोज़ल नहीं है तो आप इस तरीके से भी कर सकते हो। तो यहाँ पे मैंने मतलब अंदर की साइड पहले पत्तियाँ निकाली, देन बाहर का साइड पे पत्तियाँ निकाल रही हूँ। तो आप मतलब आपको जैसे पसंद आए वैसे आप केक का डेकोरेशन करते हो, कर सकते हो। मतलब डिपेंड्स ऑन आपका मतलब क्या सोच है, कैसे आपको मतलब इनोवेटिव कुछ क्या कर सकते हो, वैसे आप केक की डेकोरेशन कर सकते हो। तो यहाँ पे हो गया। अभी मैंने सारे साइड के यहाँ पे केक की पत्तियाँ निकाली हैं। देन अभी अभी मेरे पास जो ये था लेटर्स वाला मोल्ड है ए बी सी डी वाला, तो मैंने उसके हेल्प से यहाँ पे मैं कुछ जो बच्ची का नाम है अवनी, वो उसने मैंने चॉकलेट से ही किया है, क्योंकि बच्चों को बहुत ज़्यादा क्रीम चॉकलेट पसंद आता है। तो यहाँ पे मैंने जो फोर्टी सिक्स वाला नोज़ल था उससे मैं यहाँ पे आप देख सकते हो छोटे छोटे स्टार बना रही हूँ साइड में, क्योंकि मेरा जो बोर्ड है उस पर ज़्यादा जगह नहीं थी जैसे शेल वाली डिज़ाइन बनाने के लिए या बॉर्डर देने के लिए। तो मैंने सोचा क्यों ना उससे ही मैं छोटे छोटे स्टार दे दूँ, और वो इतना सुंदर लग रहा था, आप देख सकते हो। मैंने इसकी रील्स भी शेयर की है आपके साथ, और सेम जो मेरा इंस्टाग्राम का चैनल है आप उसे भी फॉलो कर सकते हो, वहाँ पे भी मैं मेरे बहुत सारे फ़ोटोज़ वो शेयर करती हूँ। अब मेरे पास कुछ यहाँ पे ये स्प्रिंकल्स थे तो मैंने वो वहाँ पे लगा दिए, देन केक पे थोड़ा सा डाल रही हूँ, और यहाँ पे हो रहा है आपका केक रेडी। तो आप मतलब मैंने आपके साथ बहुत सारे ऐसे नए नए वीडियोस, नई नई डिज़ाइन शेयर्स की हैं, तो आप मेरे पहले वाले वीडियो को भी देख सकते हो। तो यहाँ पे देखो मैंने यहाँ पे जो बच्ची का नाम था वो चॉकलेट से रेडी किया है, अवनी नाम है, वो वहाँ पे डाला। देन वहाँ पे साइड में कुछ चोको चिप्स डाल रही हूँ, क्योंकि उन्हें बहुत ज़्यादा चॉकलेट्स पसंद आता है। तो मैंने यहाँ पे वाइट पे थोड़ा सा कॉन्ट्रास्ट जो ब्लैक वाले चोको चिप्स का यूज़ किया है। तो इस तरीके से हो गया केक का डेकोरेशन रेडी। तो फ्रेंड्स आपको पसंद आया है तो ज़रूर लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब, और कुछ चाहिए आपको तो आप मुझे कमेंट्स में बोल सकते हो, जो भी आपकी क्यूरीज रहेगी आप कमेंट्स में मुझे कह सकते हो। Thanks for watching friends.